नमस्कार मैं सुचिला राय डिम्री रोज की रसोई में आपका स्वागत है दोस्तो फल फुरूर तो हम सब खाते ही हैं लेकिन कभी कभी दो फल एक जैसे दिखने के बाद इनका अंतर समझ नहीं आता जैसे संत्रा और मौसमी लोग संत्रा और मौसमी का जूस बनवा कर पीते हैं लेकिन इनका अंतर समझ में नहीं आता संत्रे नारंगी रंके होते हैं जबकि मौसमी हरे रंके होते हैं संत्रे में आम तोर पर खटी सुगंद के साथ मीठा और तीखा स्वाद होता है वे अपने रजदार और टाजा स्वाद के लिए जाने जाते हैं जबकि मौसम्मी के स्वाद मीठा और थोड़ा हलका होता है संत्रे के स्किन उपर से डिली होती है पर मौसम्मी थोड़ी कठोर तौचा वाली होती है दोस्तों मौसम्मी के तुलना में संत्रे में ज़्यादा पोटेशिम पाई जाता है मौसम्मी के तुलना में संत्रे में ज़्यादा मिठास होती है संत्रे में नेचुरल शुगर कंटेंट ज़्यादा होता है जिसके चलते इसमें ज़्यादा केलरी पाई जाती है और अगर जूँस के बायत करें तो संतरा विटामिन C से भरपूर होता है विटामिन C इम्यून सिस्ट्म को मझजबूत बनाने में मदद करता है दोनों हे जूँस अच्छे हैं पर मुसम्मि में विटामिन C संतरे के तुलना में कम होता है तो दोस्तो यह था मेरा आज का वीडियो मिलूंगे नेक्स वीडियो में ऐसे एक नई जानकारी के साथ थैंक्स वर वाचिंग रोज की रसोई